हेलो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम देखने वाले हैं कि Android Studio का जो इंटरफेस होता है वो कैसा होता है, उसके अंदर क्या-क्या आपको ऑप्शंस मिलते हैं और उन पर्टिकुलर ऑप्शंस का या उन पर्टिकुलर टूल विंडो का जो भी आपको विंडोज़ दिखती है एक Android Studio के इंटरफेस के अंदर, उनका क्या यूज़ है। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो स्क्रीन दिखती है जैसे ही आप Android Studio ओपन करते हैं तो इनमें ये जो सारे विंडोज़ आ रहे हैं या ये जो टूल्स दिख रहे हैं आपको, इनका क्या यूज़ है और इन पर्टिकुलर चीज़ों को क्या बुलाया जाता है, क्या प्रोनाउंस किया जाता है और कब यूज़ आने वाली ये सारी चीज़ें। फिर आप यहाँ देख सकते हो कि ये जो आपका होता है ये आपका प्रोजेक्ट मेन्यू होता है, यानी कि इसको हम कहते हैं प्रोजेक्ट विंडो, जहाँ पे आपका जो भी प्रोजेक्ट है उसकी रिलेटेड जितनी भी फाइल्स है वो आपको यहाँ शो होगी और क्या फाइल का क्या यूज़ है, कब यूज़ में आएगी, तो वो सारी चीज़ें हम आज के सेशन में देखेंगे। तो उसके लिए सीधा चलते हैं अपन Android Studio के अंदर और वहाँ देखते हैं कि इन पर्टिकुलर ऑप्शंस का क्या मतलब होता है, इन पर्टिकुलर टूल विंडोज़ का क्या मतलब होता है और कब यूज़ में आता है, और ये जो प्रोजेक्ट फाइल्स है ये इनके अंदर आपको क्या कंटेंट मिलता है। तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने Android Studio ओपन कर लिया है। अब सबसे पहले इसमें आपको जो आ, सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं उनको मैं आपको बताना चाहूँगा कि इनको पर्टिकुलर किस कैटेगरी में इंक्लूड किया जाता है। जैसे कि आपको सबसे ऊपर जो ये दो बार्स दिख रही है ये आपकी आती है टूल बार के अंदर। ठीक है, आप अगर मैक ओएस यूज़ करेंगे तो ये दोनों कंबाइंड मिलेगी आपको। अगर आप विंडोज़ यूज़ करते हैं तो ये आपको ऊपर के अंदर ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आपको फाइल से जैसे जो भी फाइल के ऑपरेशंस होते हैं, न्यू, क्रिएट, वो सारे आपको यहाँ मिल जाएंगे। देन सेटिंग्स भी आपको यहाँ मिल जाएगी। देन जो भी अदर टूल बार ऑप्शंस होते हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। उसको हम एक एक करके समझेंगे। जैसे कि नीचे वाले में चलते हैं, जैसे यहाँ पे आप जाएंगे तो ओपन का ऑप्शन आता है। यही सारी चीज़ें आपको फाइल वाले में भी मिल जाएगी। फाइल वाले में आपको ड्रॉप डाउन में मिलेगा और यहाँ पे अगर मैं सीधा इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ओपन हो जाएगा। जैसे कि मैं फाइल में जाके ओपन पे जाता हूँ तो वही सेम चीज़ डायरेक्ट अगर मेरे को एक्सेस करना है तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। देन अगर मेरे को सेव करना है, सेव पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो मेरी जितनी भी फाइल्स है सेव हो जाएगी। अब Android Studio के अंदर आपको बार बार कोई भी कोड अगर आप चेंज करते हो तो आपको बार बार कंट्रोल एस करने की ज़रूरत नहीं है, यानी कंट्रोल सेव करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Android Studio के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट सेव का ऑप्शन होता है, या कह सकते हैं सेव का फीचर होता है जो पर्टिकुलरली जैसे ही आप कोई कोड लिखते हैं, कोड लिखने के बाद में जैसे ही पॉज आता है उस पर्टिकुलर टाइम पे वो ऑटोमेटिकली कोड को सेव कर देता है। बट कई केस ऐसे होते हैं जैसे कि आपका Android Studio चल रहा है और एकदम से पावर डिस्कनेक्ट हो गया या आपका लैपटॉप जो है एकदम से बंद हो गया या Android Studio एकदम से बंद हो गया। तो Android Studio एकदम से कब बंद होगा? जब पावर डिस्कनेक्ट हो गया हो या लैपटॉप बंद हो गया हो। तो उन सारे केसेस में जब आप वापस Android Studio चलाओगे तो जो प्रीवियसली चेंजेस किए थे आपने कोड के अंदर, जो प्रीवियस पाँच या दस मिनट में आपने जो कोड लिखा था या कह सकते हैं एक या दो मिनट में जो कोड लिखा था, उस पर्टिकुलर इंटरवल का जो चेंज है वो आपको नहीं दिखेगा। बाकी सारे चेंजेस ऑटोमेटिकली सेव्ड रहते हैं। तो अगर आपको फिर भी सेफ श्योर रहना है तो आप यहाँ से सेव ऑल कर सकते हो। देन यहाँ पे जो आपको ऑप्शन मिलता है रीलोड जैसे रिफ्रेश होता है वैसे आप यहाँ पे रिफ्रेश कर सकते हो। देन यहाँ पे आता है नेविगेशन का ऑप्शन, यानी कि जैसे आप पहले इस पर्टिकुलर लेआउट के ऊपर थे, देन आपने इस पर क्लिक किया तो इसके बाद में आप किस जगह पे गए उसका नेविगेशन आ जाता है। उसके बाद में मैं किस पर्टिकुलर फाइल के अंदर गया तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, ठीक है। अब जैसे कर्सर जहाँ जहाँ जा रहा है, ये जो दो ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं लेफ्ट और राइट, लेफ्ट मतलब कि पीछे मतलब वापस बैकवर्ड जाना और राइट मतलब आगे जाना। अब मैंने कर्सर को मूव करके यहाँ कर दिया या फिर यहाँ कर दिया या फिर वापस मैं यहाँ आ गया, तो चेंजेस जो है वो आपके, जैसे मैं फॉर एग्जांपल को एक फाइल खोलता हूँ तो अब जब मैं पीछे जाऊँगा तो आप देख सकते हैं कि पिछली बार मैं कहाँ था, इस पर्टिकुलर पाथ पे था, देन इससे पिछली बार कहाँ था, मैं इस जगह पे था, देन इससे पिछली बार कहाँ था, मैं इस पर्टिकुलर कर्सर कर्सर का आप मूवमेंट देख सकते हैं, ठीक है। मैं उसी ऑर्डर में वापस जाना चाहता हूँ तो मैं कहाँ गया, यहाँ पे, फिर गया मैं यहाँ पे, फिर मैं गया वापस एक्सएमएल के अंदर, फिर मैं गया वापस मैनिफेस्ट के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नेविगेशन देख रहे हैं कर्सर कहाँ से कहाँ जा रहा है। तो ये जो एरोज है आपके लिए ये तब यूजफुल है तब आप, जब आपको उन पर्टिकुलर जगहों पे नेविगेट करना है कि आप रिसेंटली अभी किस पर्टिकुलर फाइल में थे या किस पर्टिकुलर विंडो में थे, ठीक है। उसके बाद में आता है यहाँ बिल्ड का ऑप्शन। जो बिल्ड, ये जो बिल्ड टूल है ये तब काम आता है जब आपको डॉट ए पी के फाइल जनरेट करनी होती है। जैसे कि हम आगे आने वाली क्लासेस में समझेंगे कि कैसे आप एंड्रॉयड फ़ोन के ऊपर या एंड्रॉयड वर्चुअल डिवाइस के ऊपर रन करते हैं या एग्जीक्यूट करते हैं अपने Android Studio प्रोजेक्ट को, तो उस समय आपको ये यूजफुल होगा। जैसे रन का ऑप्शन होता है रन करवाना अपनी ऐप को, और बिल्ड का मतलब होता है रन नहीं कराना, सिर्फ एक प्रोसेस करना जो कि आपका क्या होता है बिल्ड करना। बिल्ड का मतलब होता है डॉट ए पी की फाइल को क्रिएट करना। रन में क्या होता है, क्रिएट भी करता है और उसको इंस्टॉल भी करता है, ठीक है। तो रन के लिए आपको ये मैंडेटरी होगा कि आपके पास एक एंड्रॉयड रन टाइम डिवाइस हो या रियल टाइम डिवाइस हो आपके पास। लेकिन बिल्ड के लिए क्या होता है, सिर्फ आपको डॉट ए पी के फाइल क्रिएट करनी होती है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि एक पाथ भी होता है जहाँ पे अपन जब बिल्ड पे क्लिक करते हैं तो उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जाके आपकी डॉट ए पी के फाइल सेव हो जाती है प्रोजेक्ट की। देन आप वहाँ से उसको किसी को भी सेंड कर सकते हैं या शेयर कर सकते हैं वाया ईमेल और वाया ड्राइव, ठीक है। तो जैसे ही मैं यहाँ बिल्ड पे क्लिक करता हूँ तो नीचे की साइड में आप देख सकते हैं ग्रेडल बिल्डिंग रन स्टार्ट हो चुका है, यानी कि ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है। और ग्रेडल फाइल्स जो Android Studio के अंदर होती है उनका मेन काम क्या होता है, उस पर्टिकुलर कोड जो आपने लिखा है एक्सएमएल और जावा के अंदर उनको बिल्ड करके, या मैं कहूँ कि उनको जिप करके एक डॉट ए पी के फाइल जनरेट करना, ठीक है। तो वो जैसे ही आप बिल्ड पे क्लिक करते हो तो वो स्टार्ट हो जाती है, और रन के अंदर का, रन का जो भी फर्स्ट स्टेप होता है वो भी यही होता है, ठीक है। बट रन में क्या होता है, हमको कहीं पे चला के देखना होता है, बिल्ड में सिर्फ हमको एक एपीके फाइल क्रिएट करनी है, तो इतना सा काम होता है। तो ये प्रोसेस चलेगा, प्रोसेस जैसे ही कंप्लीट होगा तो यहाँ पे राइट हैंड साइड में आपके पास आएगा बिल्ड कंप्लीटेड या बिल्ड फिनिश्ड, और टाइम लिखा हुआ आएगा कितने टाइम में बिल्ड फिनिश हुई। कई बार टाइम ज़्यादा लग सकता है, कई बार टाइम कम लग सकता है, डिपेंडिंग ऑन द कितना आपका बड़ा प्रोजेक्ट है, ठीक है। और आपका जो सिस्टम है वो उसको कितना सपोर्ट करता है, यानी कि अगर आपका सिस्टम बहुत हाई कॉन्फ़िगर्ड है तो कम टाइम लगेगा, और अगर लेस कॉन्फ़िगर्ड है यानी टू जी बी रैम है या फोर जी बी रैम है तो फिनिश तो होगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम जो है वो थोड़ा ज़्यादा लग सकता है बाकी हाई कॉन्फ़िगर्ड लैपटॉप्स या पीसी से, ठीक है। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया रन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका ऐप रन हो जाएगा, लेकिन रन किस पे होगा, तो यहाँ पे जो ड्रॉप डाउन है, ये ड्रॉप डाउन में आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा आपको कौन सी डिवाइस के ऊपर रन करना है। अब जैसे कि यहाँ पे तो एक ही डिवाइस सेलेक्टेड है क्योंकि एक ही डिवाइस है और ये वर्चुअल डिवाइस है। अगर मल्टीपल डिवाइसेस मेरे लैपटॉप से या पीसी से कनेक्टेड हो वाया यूएसबी डिबगिंग या फिर वर्चुअल डिवाइसेस कनेक्टेड हो, तो यहाँ पे ड्रॉप डाउन में सारे ऑप्शन दिख जाएंगे जो कि अवेलेबल है for executing app on them, ठीक है। तो अगर उन पे अवेलेबिलिटी है तो वो ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखने लग जाएगा, आप उनमें से किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और देन आप प्ले पे क्लिक करेंगे तो जो यहाँ सेलेक्टेड फ़ोन होगा या सेलेक्टेड डिवाइस होगा, चाहे वो वर्चुअल डिवाइस हो चाहे वो रियल टाइम डिवाइस हो, तो उस पर आपका जो ऐप है रन हो जाएगा। उसके बाद में आता है यहाँ पे ऑप्शन देखो जो कि अभी हाईलाइटेड नहीं है क्योंकि मेरा फ़ोन कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। ना ही मेरी कोई रियल टाइम डिवाइसेस कनेक्टेड है, ना ही कोई वर्चुअल डिवाइस कनेक्टेड है। मतलब यहाँ पे ज़रूर मेरे पास ऑप्शन है कि मैं इस पर चला सकता हूँ, लेकिन ये भी लाइव नहीं, मतलब ये भी ओपन नहीं है, आप कहीं भी देखोगे नहीं वर्चुअल डिवाइस ओपन है। तो ये अगर ओपन होता तो ये ऑप्शन अवेलेबल रहता, बट ये ऑप्शन क्या कह रहा है, apply changes and restart. That means कि अगर जैसे कि आपका कोई कोड है उसमें आपने दस स्क्रीन बनाई है, अब आपका जो चेंजेस किया आपने रिसेंट एक्टिविटी के अंदर, मतलब रिसेंट कोई भी एक स्क्रीन के ऊपर आपने चेंजेस किए हैं, वो स्क्रीन है फॉर एग्जांपल टेंथ स्क्रीन, ठीक है। अब आपने उसमें चेंजेस तो कर दिए, अब आप उसको रन करके एग्जीक्यूट करके देखोगे कि जो आपने चेंजेस किए हैं वो अप्लाई हुए कि नहीं हुए, तो उसी के लिए आप प्रोसेस करोगे, चलाओगे अपनी फ़ोन के अंदर या वर्चुअल डिवाइस के अंदर, तो आपको उस टेंथ स्क्रीन पे जाना पड़ेगा, ठीक है। एंड देन आप देख पाओगे कि ये चीज़ अप्लाई हुई कि नहीं हुई। तो इसका इसका मतलब क्या होता है, अप्लाई चेंजेस एंड रीस्टार्ट का, रीस्टार्ट एक्टिविटी का मतलब क्या होता है कि जिस पर्टिकुलर एक्टिविटी में आपने चेंजेस किए हैं उसी एक्टिविटी को ये वापस रीस्टार्ट कर देता है एंड आपको इजीली नेविगेशन वहीं तक मिल जाता है, आपको वहाँ तक आने की जरूरत नहीं, वहीं से ओपन हो जाता है जहाँ जिस फाइल में आपने चेंजेस किए हैं, मतलब जिस स्क्रीन के लिए आपने चेंजेस किए हैं वो आपको वहीं अवेलेबल हो जाता है। देन आता है जो आपका नेक्स्ट ऑप्शन है अप्लाई कोड चेंजेस। ये सिर्फ कोड चेंजेस अप्लाई करेगा, आपको दिखेंगे नहीं, आप इससे क्लिक करने पे अप्लाई हो जाएंगे। उसके बाद जब भी नेक्स्ट टाइम आप प्ले करोगे तो आपको चेंजेस मिल जाएंगे, ठीक है। देन ये जो आपको ऑप्शन दिख रहे हैं ये सारे डिबगिंग के ऑप्शन है, जहाँ पे डिबग कैसे करना है अपने रन टाइम ऐप को। जैसे कि अगर आप कोई ऐप चला रहे हो, आपकी ऐप क्रैश भी नहीं हो रही, लेकिन जो आप रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे हो वो रिजल्ट शो नहीं हो रहा है, या आपकी ऐप जो है वो एक अनहैंडल्ड एक्सेप्शन पे क्रैश हो रही है जिसको आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे कि वो कहाँ क्रैश हो रही है, तो उस समय हम डिबगर की हेल्प लेते हैं। तो ये सारे ऑप्शन जो है वो आपको डिबग, ऐप को डिबग करने के लिए काम में आते हैं। इसको हम डिटेल में एक अलग से वीडियो सेशन में इसको कंप्लीट करेंगे, जहाँ पे हम केवल और केवल इसी के बारे में समझेंगे कैसे एक ऐप को रन टाइम में आपको डिबग करना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे जो ये बटन दिख रहा है ये स्टॉप का बटन है। इनकेस आपका कोई भी डिबगर चल रहा हो तो उसको स्टॉप करने के लिए काम में आता है। उसके बाद में आता है यहाँ पे sync project with Gradle files. तो कभी भी ग्रेडल फाइल्स में जब भी आपको कोई चेंजेस करने पड़ते हैं, ग्रेडल फाइल्स आपकी यहाँ मिलती है।
ठीक है, अभी हम इसको डिस्कस करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा ग्रेडल फाइल्स में जब भी, भी आपको चेंजेस करोगे, अगर उनको सिंक करना है तो आप यहाँ से सिंक कर सकते हो। ठीक है, अब एक और चीज़ जो मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ, देखो ये सारी चीज़ें ना आपको अभी एक ओवरव्यू देने की कोशिश कर रहा हूँ कि जिससे कि आपको ये आइडिया रहे कि ये चीज़ें क्यों काम आती है। practical इन्फॉर्मेशन तभी होगी जब आप इस पर प्रैक्टिकलिटी स्टार्ट करोगे, मतलब जब आप एंड्रॉयड ऐप बनाना स्टार्ट कर दोगे, जैसे जैसे हमारा आगे कोर्स चलता रहेगा, जैसे जैसे आप एंड्रॉयड ऐप्स बिल्ड करना स्टार्ट करोगे, वैसे वैसे इनका practical यूज़ आपको समझ में आएगा। अभी सिर्फ आप एक ओवरव्यू ले सकते हो जिससे कि आपको आइडिया हो कि सारी चीज़ें होती क्यों हैं। ठीक है, तो इनको रियल यूज़ जो है वो आप और अच्छे से तब समझ पाएंगे जब इनको प्रैक्टिकली यूज़ में लेंगे। तो वो जब हम प्रोजेक्ट पे वर्क करना स्टार्ट करेंगे, जब हम टॉपिक्स पे वर्क करना स्टार्ट करेंगे, तब आपको इसकी जो क्लियर पिक्चर है वो दिखना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो ये जो ग्रेडल स्क्रिप्ट है इसमें हम कोई भी चेंजेस करते हैं तो बाय डिफॉल्ट उस फाइल के ऊपर ही एक ऑप्शन आ जाता है सिंक करने का। ठीक है, अगर वहाँ से सिंक नहीं करना तो यहाँ से भी आप सिंक कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में ये आपका एवीडी मैनेजर है, यहाँ से आप वर्चुअल डिवाइस वाला जो मैनेजर होता है वो ओपन कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस ना सेलेक्टेड ऑप्शंस आपको यहाँ दिखते हैं, बाकी सारे ऑप्शंस आपको ये ऊपर वाला जो टूल बार है इसमें आपको दिख जाएंगे। जैसे रन करना है तो रन वाला ऑप्शन यहाँ दिख जाएंगे, टूल्स हैं तो यहाँ पे आपको एवीडी मैनेजर दिख जाएगा, एसडीके मैनेजर दिख जाएगा। तो कुछ इनमें से सेलेक्टेड जो टूल्स है वो इस टूल बार में आपको दिख रहे हैं। जैसे कि ये वाला जो ऑप्शन है एसडीके मैनेजर के लिए, तो एसडीके मैनेजर आप बाय डिफॉल्ट यहाँ से भी जा सकते हो टूल्स में, बट डायरेक्ट नेविगेशन यहाँ नीचे दे रखा है। ठीक है, एंड then ये बाकी सारी चीज़ें जब आप रन टाइम में इनको यूज़ करेंगे तब आप इनका practical यूज़ समझ पाएंगे, बाकी इनका ज़्यादातर practical यूज़ नहीं है। तो यही मैंने सारे ऑप्शन जो इस टूल बार में डिस्कस किए हैं वो वो वाले हैं जो आपके रन टाइम में बहुत ज़्यादा यूज़ आने वाले हैं। ठीक है, अब ऊपर वाले में भी हम हल्का हल्का आपको मैं आइडिया दे देता हूँ कि जैसे फाइल्स में जैसे मैंने आपको पहले ही बताया open, recent, close, settings, save all, ये सारे ऑप्शन, कुछ कुछ ऑप्शन आपने नीचे भी देखे थे। उसके अलावा जो भी ऑप्शंस यहाँ पे आपको नए दिख रहे हैं वो ऑप्शन जब आप रन टाइम प्रोजेक्ट पे वर्क करोगे तब मैं आपको अच्छे से समझा पाऊंगा, क्योंकि उसका practical यूज़ तब होगा। अभी मैं आपको कर भी दूंगा तो आपको पर्टिकुलर इम्पैक्ट नहीं समझ में आएगा इस पर्टिकुलर ऑप्शन का मतलब क्या है। ठीक है, देन एडिट का ऑप्शन यहाँ पे पेस्ट, कट, कॉपी पेस्ट वाला जो ऑप्शन होते हैं वो सारे अंडू रीडू वाले ऑप्शंस एडिट में मिल जाएंगे आपको। व्यू में आपको टूल वाले मिल जाएगा, कौन सा टूल शो करना है, कौन सा टूल शो नहीं करना है। तो जितने भी व्यू वाली जो प्रॉपर्टीज़ वाले ऑप्शन होते हैं वो सारे आपको यहाँ मिल जाएंगे। देन नेविगेशन के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। नेविगेशन में देखो ये वाला जो नेविगेशन का पार्ट है जो हमने यहाँ देखा वही सेम नेविगेशन का यहाँ पार्ट है। देन कोड, कोड के अंदर भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि आपको कोई मेथड को कॉल करना है, मेथड को जनरेट करना है, इम्प्लीमेंट करना है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ कोड से मिल जाएगी। देखो अभी यहाँ पे सारे अनसेलेक्टेड आ रहे हैं, अनहाईलाइटेड आ रहे हैं, क्योंकि अभी हम कोई पर्टिकुलर कोड पे गए नहीं है, मतलब कोड लिखा नहीं है हमने एक्चुअल में जो एक प्रोजेक्ट में चाहिए होता है। तो जब हम प्रोजेक्ट में टॉपिक बाय टॉपिक जब हम एक्चुअल में कोडिंग स्टार्ट करेंगे तो इनका practical यूज़ आपको समझ में आने लग जाएगा। ठीक है, तो यहाँ आप इसको समअप कर सकते हैं कि जो कुछ सेलेक्टेड आपके काम में आते हैं टूल्स वो यहाँ नीचे लगा रखे हैं, बाकी सारे आपको सारे जो टूल्स हैं वो आपको यहाँ ऊपर मिल जाएंगे। जो बहुत ही मोस्टली कॉमन टूल्स जो है वो यहाँ नीचे आपको एज ए ऑप्शन मिल जाएंगे, ताकि आपको इजीली नेविगेट कर पाओ, आपको अंदर जाके कोई ऑप्शन को ढूंढना ना पड़े। तो अभी हम देखते हैं थर्ड ऑप्शन के ऊपर, जो थर्ड यहाँ पे आपको लेयर दिख रही है, जो जस्ट टूल बार के नीचे आपको जो लेयर दिख रही है, ये कहलाती है नेविगेशन बार। यहाँ पे आप डायरेक्टली नेविगेशन देख सकते हो पर्टिकुलर जिस भी आप फाइल के अंदर हो, तो फाइल का जो स्ट्रक्चर है जहाँ पे प्रोजेक्ट क्रिएट हुआ है उसका किस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर, फोल्डर के अंदर, फोल्डर के अंदर जाके वो फाइल है, वो पूरा नेविगेशन आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे जो जावा फाइल का जो पैकेज है उसके अंडर, इस पैकेज के अंदर, इस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर, इस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर ये वाली फाइल है, तो ये आपको ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे। अब इसके अंदर भी अगर मैं किसी पर्टिकुलर जगह पे चला जाता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो इनका, इसका जो नेविगेशन है वो आगे चला गया। ठीक है, मैं इसके बाहर आ जाता हूँ तो ये नेविगेशन हट जाता है। ठीक है, तो ये कहलाता है आपका नेविगेशन बार। उसके बाद में जो ये साइड में आपको ये जो पूरा पर्टिकुलर दिख रहा है आपको, ये वाला पोर्शन यहाँ से लेके हुए नीचे की साइड में और राइट हैंड साइड में भी आप देख सकते हैं, तो ये जो यू बन रहा है ऐसे, ये जो पर्टिकुलर आपका ऑप्शन है, ये ये जो बार है ये किसके लिए है? टूल विंडो बार के लिए। मतलब कि टूल विंडो जो ओपन करवानी है या आपको शो करवानी है, हाइड करवानी है, उसकी ये बार है। जैसे कि मेरे को अगर प्रोजेक्ट को हाइड करवाना है तो मैं इस पर टैप करूंगा तो प्रोजेक्ट वाला जो टूल विंडो है वो हाइड हो गया। वैसे ही मैं रिसोर्स मैनेजर पे क्लिक करूंगा तो रिसोर्स मैनेजर जो है उसका विंडो ओपन हो जाएगा। ठीक है, ऐसे बहुत सारे यहाँ पे टूल विंडोज है और इस पर्टिकुलर चीज़ को हम कहते हैं टूल विंडो। ठीक है, ये प्रोजेक्ट का टूल विंडो है, ये रिसोर्स मैनेजर का टूल विंडो है। देन अगर मेरे को लॉग कैट देखना है तो ये लॉग कैट का टूल विंडो है, यहाँ नीचे की तरफ आपको दिखेगा। ठीक है, देन अगर आपको डिवाइस फाइल एक्सप्लोरर देखना है तो ये डिवाइस फाइल एक्सप्लोरर का टूल विंडो है। ठीक है, तो इसको हम कहते हैं टूल विंडो, और टूल विंडो जहाँ दिखता है उस बार को कहते हैं टूल विंडो बार। ठीक है, अब समझते हैं जो लास्ट बार आपको यहाँ पे दिख रही है नीचे की तरफ सबसे एंड में, ये जो बार है ये कहलाती है आपकी स्टेटस बार। यहाँ पे Android Studio का जितना भी स्टेटस होता है वो यहाँ पे शो होता है कि अभी रिसेंटली क्या एग्जीक्यूट हुआ, कितने टाइम में हुआ, कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई बग आ रहा है, क्या एरर आ रही है, वो सारा कुछ आपको यहाँ नीचे की तरफ दिख जाएगा इस जगह पे। जो नीचे वाली बार है इसको कहते हैं हम स्टेटस बार। ठीक है, तो ये होता है आपका जो Android Studio का जो इंटरफेस है, ये इन टुकड़ों में डिवाइडेड है, tool bar, then navigation bar, then आपका टूल विंडो बार, देन आपकी tool window. But obviously tool window आपको दिखानी हो, अगर कोई दिखानी है तो आप उसको विजिबल कर सकते हैं, और अगर आपको हटानी है तो उसको हाइड कर सकते हैं आप। देन आपकी स्टेटस बार, और एक और इसमें होता है, इसको हम कहते हैं एडिटर विंडो। जहाँ पे अभी मेरा कर्सर है इसको कहते हैं एडिटर विंडो। तो जहाँ पे भी आप कोड लिखते हैं, चाहे वो किसी भी टाइप का हो, एक्सएमएल टाइप का हो, चाहे जावा टाइप का हो, कोटलिन टाइप का हो, यानी कि फ्रंट एंड हो या बैक एंड हो, जिस भी टाइप का आप कोडिंग कर रहे हैं, किसी भी पर्टिकुलर फाइल में कर रहे हैं तो वो आपका क्या कहलाएगा, एडिटर विंडो कहलाएगा, ठीक है। तो ये तो हुआ Android Studio के इंटरफेस के कंपोनेंट्स। तो अब हम बात कर रहे हैं इस पर्टिकुलर विंडो की जो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, इसको कहते हैं हम प्रोजेक्ट टूल विंडो। और इसके अंदर जो भी आपकी प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग फाइल्स होती है वो यहाँ शो होती है। अब प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग कौन कौन सी फाइल नीड में आती है, कौन किसका क्या यूज़ होता है, कहाँ पे सेव होती है, वो सारी चीज़ें अब अपन समझने वाले हैं। तो सीधा चलते हैं वापस Android Studio के अंदर और मैं वहाँ पे प्रोजेक्ट विंडो ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं Android Studio के अंदर आ चुका हूँ। प्रोजेक्ट टूल विंडो कहाँ आती है, लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट टूल विंडो दिखेगी। इसको मैं थोड़ी सी साइज़ बड़ी कर देता हूँ इसकी। तो यहाँ मैंने थोड़ी फॉन्ट साइज़ बड़ी कर दी है, ठीक है। अब हम देख सकते हैं कि ये जो आपका प्रोजेक्ट विंडो आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, प्रोजेक्ट का टूल विंडो जो आ रहा है, यहाँ पे आपकी प्रोजेक्ट रिगार्डिंग जितनी भी फाइल्स रिक्वायर्ड होती है वो सारी की सारी यही होती है। तो आप समझते हैं कि करके कि ये चीज़ जो पर्टिकुलर फोल्डर है ये इसमें कौन सी फाइल स्टोर होती है, क्यों स्टोर होती है, उसका क्या यूज़ है, और अगर हमको कभी भी कोई भी पर्टिकुलर चीज़ के लिए कोई फाइल को स्टोर करवाना है तो वो कहाँ करवाना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे दो कंपोनेंट्स मिलते हैं आपको इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट टूल विंडो के अंदर। वो आपको मिलेगा एक ऐप नाम का फोल्डर और एक ग्रेडल स्क्रिप्ट नाम का फोल्डर। तो जो आपका ऐप नाम का फोल्डर है वो आपके काम का है, दैट मीन्स आपके जितनी प्रोजेक्ट फाइल्स होगी वो इसमें होगी, आपका कोई भी रोल नहीं रहेगा ग्रेडल स्क्रिप्ट के अंदर। ग्रेडल स्क्रिप्ट वो स्क्रिप्ट है जो ग्रेडल को रन करती है, यानी कि ग्रेडल जब रन होता है तो आपकी बिल्ड करता है एपीके फाइल को। तो उन एपीके फाइल्स को बिल्ड करने के लिए ग्रेडल स्क्रिप्ट लिखी जाती है। तो इनमें आपको चेंजेस नहीं करने हैं until unless it's not required, मतलब जब तक आपको रिक्वायरमेंट नहीं है तब तक आप इसमें चेंजेस नहीं करेंगे। आगे चल के जब हम लाइब्रेरी इंप्लीमेंटेशन देखेंगे कि लाइब्रेरी कैसे इंपोर्ट करते हैं, तब मैं आपको ग्रेडल स्क्रिप्ट के अंदर कुछ चेंजेस करके बताऊंगा कि वो चीज़ें कैसे एग्जीक्यूट करनी है। तो अभी के लिए हम ग्रेडल स्क्रिप्ट को टच नहीं करेंगे, यानी कि हम ग्रेडल स्क्रिप्ट में जो भी स्क्रिप्ट लिखी हुई है वो एज इट इज़ हमारे प्रोजेक्ट को बिल्ड करने के लिए लिखी गई है, ठीक है। तो अब जो हमारा जो कोड है, जो हमारा कंटेंट है या हमारा जो प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर है वो कहाँ रहता है इस पर्टिकुलर ऐप नाम के फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चार फोल्डर आपको दिख जाएंगे, एक मैनिफेस्ट नाम का, एक जावा नाम से, एक जावा जनरेटेड नाम से और एक रिसोर्स नाम से और एक रिसोर्स जनरेटेड नाम से। इनको हम समझेंगे। इनमें आप ये जो जावा जनरेटेड है और रिसोर्स जनरेटेड है ये रेप्लिका है उन पर्टिकुलर रिसोर्स फाइल या उन पर्टिकुलर जावा फाइल्स के लिए जो रन टाइम में जनरेट होती है, ठीक है। उनको अपन एक एक करके समझेंगे। तो कॉमनली तीन स्ट्रक्चर में डिवाइडेड होती है, यानी तीन कंपोनेंट्स होते हैं इस पर्टिकुलर ऐप फोल्डर के। पहला होता है आपका मैनिफेस्ट, दूसरा होता है जावा एंड तीसरा होता है रिसोर्स। तो सबसे पहले चलते हैं मैनिफेस्ट के अंदर। तो यहाँ पे मैनिफेस्ट फोल्डर के अंदर मैं आता हूँ तो यहाँ पे आपको एक Android manifest dot XML file मिलेगी। अब इस फाइल का मतलब क्या है, इस फाइल को देखो मैं बुलाता हूँ कंट्रोल रूम। अब मैं इसको कंट्रोल रूम क्यों बुलाता हूँ, क्योंकि आपके एंड्रॉयड प्रोजेक्ट में जो भी चीज़ आप यूज़ कर रहे हो, जो भी रिसोर्सेज आप यूज़ कर रहे हो, उन सब का इन्फॉर्मेशन इस पर्टिकुलर फाइल में होना चाहिए। अगर वो इस पर्टिकुलर फाइल में नहीं है तो रन टाइम में जब भी, भी आपके ऐप को कोई भी रिसोर्स की ज़रूरत पड़ेगी तो आपके ऐप को वो एक्सेस नहीं मिलेगा वाया एंड्रॉयड। क्योंकि जब आपकी एप्लीकेशन इंस्टॉल होती है एक एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर तो सबसे पहला जो कॉन्टैक्ट में आती है वो आपकी एंड्रॉयड मैनिफेस्ट फाइल आती है। तो वहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन जो है वो एंड्रॉयड मैनेजर को पता चलती है कि भाई इसको कौन कौन से रिसोर्सेज कब कब चाहिएंगे, तो उसके अकॉर्डिंगली उसको रन टाइम में रिसोर्सेज एलोकेट किए जाते हैं या कॉल्स की जाती है या ब्रॉडकास्ट रिसीवर्स प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे वो चीज़ मेंशन नहीं करते हैं तो रन टाइम में आपको वो चीज़ की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ देनी है। अब सारी चीज़ से मतलब क्या हुआ, जैसे एप्लीकेशन में कितनी स्क्रीन्स है, मतलब कितनी स्क्रीन का मतलब होता है एक्टिविटी कितनी है, तो उन एक्टिविटी का डिस्क्रिप्शन जो है वो आपको यहाँ देना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, देखो आपको देने की ज़रूरत नहीं होती, मोस्टली केसेस में एंड्रॉयड खुद ही ये सारी फाइल को है मैनेज करके रखता है, बट कोई चीज़ ऐसी है जो आप एडिशनली डाल रहे हो तो उसको मेंशन करना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ, जैसे आपने एक एक्टिविटी क्रिएट करी, मतलब जैसे आप प्रोजेक्ट को क्रिएट करते हैं, जैसे हमने एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया था तो बाय डिफ़ॉल्ट एक एक्टिविटी क्रिएट होके आती है, यानी कि एक एक्सएमएल फाइल और एक Java file by default created आएंगे। तो ये जो एक्टिविटी का डिक्लेरेशन यहाँ हो रखा है ये बाय डिफ़ॉल्ट एंड्रॉयड खुद करके देता है आपको, ठीक है। अब जितनी भी आप फर्दर स्क्रीन क्रिएट करना चाहोगे तो उनके लिए फर्दर एक्टिविटीज़ क्रिएट करोगे तो वो सारी एक्टिविटीज़ भी ऑटोमेटिकली यहाँ ऐड हो जाएगी। बट अगर आपको ऐसी एक्टिविटी है जो आपने क्रिएट नहीं करी, आपने कॉपी करी, फॉर एग्जाम्पल आपने एक लॉगिन स्क्रीन बनाई अपने एक ऐप के लिए, ठीक है। अब दूसरी ऐप में भी वही सेम लॉगिन स्क्रीन आपको चाहिए डिज़ाइन वाइज, बस आप उसमें कलर चेंज करना चाहते हो फॉर एग्जाम्पल, तो आप क्या चाहेंगे कि यार लॉगिन वाला जो डिज़ाइन है वो वापस से क्यों जनरेट करें, हम क्यों ना उसका एक्सएमएल और जावा कोड जो है वो एज इट इज़ जो जावा फाइल है और एक्सएमएल फाइल है वो इसमें पेस्ट कर दे, ठीक है। ये प्रोसेस सही नहीं है, बट इन केस अगर आप कर देते हैं, मैं सिर्फ आपको एक सिनेरियो डिस्कस कर रहा हूँ, अगर आप कर देते हैं तो एक्टिविटी तो आ गई, आपने जावा फाइल भी ऐड कर दी अपने प्रोजेक्ट में और एक्सएमएल फाइल भी ऐड कर दी, दोनों आपस में कनेक्टेड भी है, लिंक्ड भी है, लेकिन और आपने लिंकिंग भी कर दी, एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी की लिंकिंग भी कर दी, लेकिन आपने उस एक्टिविटी को यहाँ मेंशन नहीं किया। अगर आप यहाँ मेंशन नहीं करते हो और ऐप चलाते हो और जैसे ही नेविगेट करते हो उस पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए, तो आपका एंड्रॉयड मैनेजर क्या कहेगा कि ये एक्टिविटी एग्जिस्ट ही नहीं करती मेरे लिए, क्योंकि आपने मेंशन ही नहीं करा, आपने बताया ही नहीं है एंड्रॉयड मैनिफेस्ट को कि भाई इसमें ये इस पर्टिकुलर नाम से कोई एक्टिविटी है, तो ये मेंशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये तो एक्टिविटी की बात हुई। आप कोई भी रन टाइम में आगे चल के सर्विस बनाएंगे या ब्रॉडकास्ट रिसीवर बनाएंगे, जो जो भी आप कंपोनेंट्स हैं एंड्रॉयड के उनको यूज़ करेंगे, तो उन सब का जो डिक्लेरेशन है वो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में आता है परमिशंस, ठीक है। उस परमिशन से आने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। जैसे यहाँ पे एप्लीकेशन टैग है, उसके अंदर आप देखेंगे कि जो भी आपके ऐप का नेम है वो वो भी यहीं पे मेंशन होता है। मतलब ये वो नेम है जब आपकी ऐप इंस्टॉल होगी तो आइकन के नीचे जो नेम दिखता है वो नेम यहाँ दिया जाता है, ठीक है। देन आइकन जो भी वहाँ दिखेगा इंस्टॉल होने के बाद में यूज़र के फ़ोन में, वो आइकन भी आप यहाँ प्रोवाइड करोगे और उसमें भी आइकन और राउंड आइकन है।
ठीक है। तो अगर आपको दो आइकन देने हैं, मतलब एक आइकन दिया, नॉर्मल आइकन दे दिया, अगर आपको नहीं देना राउंड आइकन तो वो आइकन को ही राउंड कर देगा। लेकिन राउंड आइकन तब काम का है जब आपने आ, किसी ने भी अपने फ़ोन के अंदर कोई कस्टम लॉन्चर लगा रखा है जो क्या करता है कि उसके आइकन्स को राउंड कर देता है। तो उस केस में हो सकता है कि हमारा जो लोगो है वो ख़राब हो जाए, ख़राब दिखे राउंड के अंदर, तो क्यों ना हम पहले से एक राउंड आइकन भी बना के रखें अपने ऐप के लिए, ठीक है। तो नॉर्मल आइकन तो बनाया हुआ ही है, तो एक राउंड आइकन भी बनाएंगे। नॉर्मल आइकन आइकन की जगह प्लेस करेंगे और राउंड आइकन की जगह राउंड आइकन जो हमने बनाया वो प्लेस करेंगे। तो रन टाइम में नॉर्मली आइकन ही दिखेंगे, लेकिन कोई ऐसा लॉन्चर होता है किसी के फ़ोन के अंदर जो उनके आइकन्स को, फ़ोन के आइकन्स को राउंड कर देता है, तो हमारा आइकन नॉर्मल आइकन ना लेके राउंड आइकन वाला ले लेगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। देन यहाँ पे थीम भी आती है, थीम भी आपको यहीं पे मेंशन करनी पड़ेगी कि आप इस पूरे प्रोजेक्ट में कैसी थीम यूज़ कर रहे हैं। अब थीम का मतलब होता है कलर कोड, देन थीम का मतलब होता है कि आपको क्या लगाना है, टूल बार लगाना है या नहीं लगाना है, टूल बार यानी कि एक्शन बार जो ऊपर की साइड में आपको दिखता है। इसको हम डिटेल में समझेंगे थीम को भी कि थीम कैसे क्रिएट की जाती है, कैसे उसमें मॉडिफिकेशंस होते हैं, उसका एक पूरा अलग सेक्शन में हम उनको समझेंगे कि थीम क्या होती है, आपका आप थीम कैसे नहीं क्रिएट कर सकते हो, स्टाइल कैसे बना सकते हो। बट अभी के लिए मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि थीम यहाँ पे मेंशन की जाती है, मतलब अगर आपने यहाँ पे थीम नहीं दी तो आपकी ऐप एग्जीक्यूशन से पहले ही क्रैश हो जाएगी कि इस पर कोई बाय डिफ़ॉल्ट कोई थीम सेट ही नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको मेंशन करनी पड़ेगी। उसके बाद में आप यहाँ देख सकते हैं कि आपके ऐप का जो पैकेज है, क्योंकि जावा में जो बेस होता है वो पैकेज होता है, मतलब जावा के अंदर भी आप देखोगे पैकेजेस बनते हैं, तो जावा ही इसमें यूज़ आती है एज अ लॉजिक पार्ट। तो वहाँ पे क्या होता है, एक पैकेज के अंदर आपकी जावा फाइल्स पड़ी रहती है, तो वही पैकेज यहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा। और ये वही पैकेज है जो मैंने आपको जब नया प्रोजेक्ट क्रिएट किया था तो मैंने आपको बताया था कि यूनिक रहना चाहिए। अगर आप ये यूनिक नहीं रखते तो आपकी ऐप लाइव होते वक्त प्रॉब्लम क्रिएट करेगी, वो लाइव नहीं होने देगा अगर किसी ने यही पैकेज नेम ले रखा है पहले से, तो वो पैकेज नेम भी आपको यहाँ पे मेंशन करना है। देन यहाँ पे आता है जो एक और ऑप्शन होता है वो आता है परमिशन का। तो इसे हम कहते हैं रन टाइम रिसोर्सेज। जैसे अगर आपको इंटरनेट यूज़ करना है तो यहाँ पे यूजर्स परमिशन करके एक ऑप्शन होता है, उसमें आपको इंटरनेट अगर यूज़ करना है तो इंटरनेट मेंशन करना पड़ेगा आपको ऐसे, ठीक है। इसको भी हम डिटेल में समझेंगे, बस अभी मैं आपको ओवरव्यू बता रहा हूँ कि ये चीज़ पर्टिकुलर किस काम से आती है, तो आप कंफ्यूज ना होए कि ये चीज़ कैसे वर्क करे या ये चीज़ आप कैसे कोड में लेके आ गए। मैं सिर्फ आपको ओवरव्यू बता रहा हूँ कि ऐसे परमिशंस दी जाती हैं इंटरनेट के लिए, ठीक है। जब रन टाइम में हम इंटरनेट का यूज़ करेंगे हमारे प्रोजेक्ट्स के अंदर, तब मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा कि ये क्यों यूज़ में आता है, कैसे लिखना पड़ता है, क्या-क्या चीज़ें मैंडेटरी होती है। अभी से मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर इंटरनेट यूज़ करना होता है तो ऐसी लाइन लिखी जाती है, ठीक है। तो ये भी आपको मेंशन करना पड़ेगा, नहीं तो रन टाइम में आपको इंटरनेट नहीं मिलेगा। अगर आप कोई ऐप में ऐसा काम कर रहे हो जो आपके यूज़र का एक्सटर्नल स्टोरेज गेट करने की कोशिश कर रहा है, या कॉन्टैक्ट एक्सेस करने की कोशिश कर रहा है, या कैमरा ओपन करवाना है, या गैलरी ओपन करवाना है, तो उन सब की परमिशंस आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपकी मैनिफेस्ट फाइल में रहती है। तो इसीलिए मैं इसको कंट्रोल रूम कहता हूँ, क्योंकि अगर आप कोई भी बिल्डिंग वगैरह में जाते हैं तो बिल्डिंग में क्या होता है कि एक नीचे कंट्रोल रूम होता है जहाँ से पूरी बिल्डिंग का लाइट कनेक्शन भी होता है, वहाँ से पानी का कनेक्शन भी होता है, सारी चीज़ें जो डुप्लीकेट कीज़ होती है वो वहाँ होती है, टेलीफोन कनेक्शन होता है, तो सारी चीज़ें का कनेक्शन जो होता है वो एक पर्टिकुलर रूम में होता है पूरी बिल्डिंग का। वैसे ही हमारे पूरे प्रोजेक्ट का जो कनेक्शन है वो इस पर्टिकुलर मेन फाइल से, जिसको हम कहते हैं मैनिफेस्ट फाइल, ठीक है। अब मैं आता हूँ इसके नीचे, जो कि है हमारा दूसरा फोल्डर जावा फोल्डर। जैसे कि नाम सजेस्ट कर रहा है जावा, दैट मीन्स यहाँ पे आपकी जावा फाइल्स आएगी। तो जितनी भी जावा फाइल्स रिक्वायर्ड रहेगी, यानी कि लॉजिक पार्ट वाली भी जो एक्सएमएल से कनेक्टेड रहेगी, और उसके अलावा भी कोई अदर जावा फाइल आपको यूज़ करनी है जिसे हम हेल्पिंग क्लासेस भी कहते हैं, तो वो भी आपकी इस जावा के फोल्डर के अंदर ही आएगी। अब मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मेरे को यहाँ पे तीन सब फोल्डर्स दिख रहे हैं, ठीक है। इन तीन सब फोल्डर्स में सबसे पहला जो फोल्डर है जो पैकेज के अंदर आ रहा है, यहाँ पे आपकी सारी जावा फाइल्स एक्चुअल में आएगी। अब ये दो फोल्डर जो है यहाँ पे, एक तो ये वाला जो एंड्रॉयड टेस्ट नाम से है, ब्रैकेट में आप देख सकते हैं नेम सेम है फोल्डर्स के, लेकिन ब्रैकेट चेंजेस है। यहाँ पे ब्रैकेट में एंड्रॉयड टेस्ट लिखा हुआ है, यहाँ ब्रैकेट में सिर्फ टेस्ट लिखा हुआ है। तो ये जब टेस्टिंग होती है आपकी ऐप की, जब मतलब आपकी ऐप बिल्ड हो जाती है, जब एक यूनिट टेस्टिंग या जे टेस्टिंग या मंकी टेस्टिंग के थ्रू जब हम टेस्ट करते हैं हमारे प्रोजेक्ट को कि कहीं मेमोरी लीक तो नहीं हो रही है, कहीं चीज़ों को और ऑप्टिमाइज़ किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता, तो वो सारी चीज़ें कुछ जावा के सॉफ्टवेयर होते हैं उनके थ्रू की जाती है एंड्रॉयड के ऐप की। तो उसके लिए एक पर्टिकुलर टेस्टर फील्ड भी होती है आईटी सेक्टर के अंदर, जो पर्टिकुलर क्या करता है, आपकी ऐप को टेस्ट करता है। देखो हम जो टेस्ट करेंगे वो मैनुअल टेस्टिंग करेंगे। मैनुअल टेस्टिंग मतलब क्या हो गया, ऐप चला के देखी कहीं क्रैश तो नहीं हो रही, जो नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें, जो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं वो हम करेक्ट करेंगे कि यहाँ पे ये चीज़ होनी चाहिए, यहाँ पे ये चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन जो ऑटोमेटिक टेस्टिंग है या ऑटोमेशन टेस्टिंग है वो क्या करती है कि इस एपीके की साइज़ और रिड्यूस की जा सकती है कि नहीं जा सकती है, रन टाइम में ये कौन से ऐसे रिसोर्सेज को यूज़ करता है जिनको हमको रन टाइम पे रिलीज़ कर देना चाहिए, जिससे क्या उसकी यूज़र की जो बैटरी है वो ज़्यादा यूज़ होगी हमारे ऐप की वजह से या ज़्यादा ड्रेन होगी, तो वो एक नेगेटिव पॉइंट है उसको ऑप्टिमाइज़ करने के लिए। तो और कैसे हम अपनी ऐप को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं वो ऑटोमेटेड टेस्टिंग के थ्रू हम पता कर सकते हैं। फिर हम उसके अकॉर्डिंग कोड चेंजेस करते हैं और हमारी ऐप को और भी अच्छे से ऑप्टिमाइज़ करके हम लाइव करते हैं। तो उस समय इन पर्टिकुलर फोल्डर्स की ज़रूरत पड़ती है। अभी आपको इसकी रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी ड्यूरिंग कोडिंग, मतलब जब आप प्रोडक्शन मोड में, जब आप डेवलपमेंट मोड में, तब इन फोल्डर्स की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो जहाँ जितनी भी आपकी जावा फाइल्स है, जैसे कि आपने एक नया प्रोजेक्ट करते हो तो बाय डिफॉल्ट एक एक्टिविटी क्रिएट होती है, यानी कि एक जावा फाइल और एक एक्सएमएल फाइल क्रिएट होती है। तो वो जो एक जावा फाइल क्रिएट हुई है वो आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके अंडर आती है, ठीक है। अगर मैं इसको क्लोज कर देता हूँ तो अगर मेरे को वापस ओपन करना है इसी पर्टिकुलर फाइल को, तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये वही फाइल है, ठीक है। तो जितनी भी फाइल्स आपके एक्टिविटी से कनेक्टेड वाली फाइल्स है या फिर अदर फाइल्स है जिनको हम हेल्पिंग क्लासेस बोलते हैं, जो आपको रन टाइम में एडेप्टर क्लासेस बोलते हैं, वो सारी यहाँ पे आपकी क्रिएट होगी, ठीक है। अब आते हैं हम इसके नेक्स्ट ऑप्शन में जो कि है जावा जनरेटेड। अब जावा जनरेटेड का भी अभी रन टाइम में यूज़ नहीं है, ठीक है। इसका ज़रूरत तब पड़ता है जब आपको कोई कोड ऐसा लिखना है जो रन टाइम में जनरेट होगा, ठीक है। जैसे डेटा बाइंडिंग हो गया, आगे के जो एंड्रॉयड के नए नए फीचर्स आ रहे हैं डेटा बाइंडिंग, जिसमें आप क्या कर सकते हो, रन टाइम में पर्टिकुलर कोड को जनरेट करवा सकते हो। तो उस समय जो रन टाइम जनरेशन होगा कोड का वो यहाँ प्लेस होगा, तो हमको वहाँ लिखने की ज़रूरत नहीं है। वो रन टाइम में जब जनरेट होगा तो इस पर्टिकुलर फोल्डर में उनकी फाइल्स क्रिएट होगी और उन पर्टिकुलर फोल्डर्स में वो स्टोर होगा, ठीक है। देन आते हैं, मतलब ये दोनों रेप्लिका है, मतलब ये वाला कोड जो, ये वाला जो फोल्डर है ये आपके पर्पज से है, और रन टाइम जनरेशन अगर आप कर रहे हैं कोड के अंदर डेटा बाइंडिंग की हेल्प से रन टाइम में कुछ जनरेट करवा रहे हैं, तो उस पर्टिकुलर चीज़ के लिए ये फोल्डर यूज़ में आता है जावा जनरेटेड, ठीक है। उसके बाद में आते हैं हम रिसोर्स फोल्डर के अंदर, जो कि आपका यूआई परस्पेक्टिव से है, ये आपका यूएक्स परस्पेक्टिव से है काइंड ऑफ, और ये आपका पूरा का पूरा यूआई जो है, जो आपकी डिजाइनिंग पार्ट है, वो इस पर्टिकुलर फोल्डर में आपको मिलेगा। मतलब कोडिंग वाला पार्ट यहीं तक रहेगा, डिजाइनिंग वाला पार्ट जो है वो इस फोल्डर के अंदर इसके कंपोनेंट्स आपको मिलेंगे। अब जैसे ही मैं इस रिसोर्स को खोलता हूँ उससे पहले आप एक चीज़ का नोट कर लीजिएगा कि इस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर अगर आप फ्यूचर में कभी भी कोई फाइल क्रिएट करते हैं या पेस्ट करते हैं तो उसका जो नेम आप दें उसमें नेम आपको ध्यान रखना पड़ेगा, स्टार्टिंग विथ नंबर नहीं होना चाहिए पहला केस, दूसरा केस कोई भी स्पेशल करेक्टर्स नहीं होने चाहिए, तीसरा केस स्पेसेस अलाउड नहीं है, और चौथा केस कि आप कोई भी कैपिटल लेटर यूज़ नहीं कर सकते आगे पीछे बीच में कहीं पे भी नहीं, और स्पेशल कैरेक्टर्स में सिर्फ और सिर्फ आप अंडरस्कोर को यूज़ कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा इस रिसोर्स फोल्डर के लिए अप्लाई होता है, यानी इस पूरे रिसोर्स फोल्डर के अंदर कहीं पे भी अगर आप कोई भी फोल्डर अंदर सब फोल्डर के अंदर कोई भी फाइल क्रिएट करते हैं या आप पेस्ट करते हैं तो इस नेमिंग कन्वेंशन का आपको ध्यान रखना है, नहीं तो क्या होगा रन टाइम में वो रिसोर्स को आइडेंटिफाई नहीं करता है, ठीक है। अब चलते हैं इस फोल्डर के अंदर और यहाँ देखते हैं कि यहाँ पे आपको चार सब फोल्डर मिलेंगे। इन सब फोल्डर को एक एक करके समझते हैं। सबसे पहला जो फोल्डर है वो आपका ड्रॉएबल नाम से फोल्डर है, जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है। ड्रॉएबल का मतलब क्या होता है, ड्रॉ करना। ड्रॉ मतलब इमेज, ठीक है, मतलब आप कोई भी चीज़ ड्रॉ कर रहे हो दैट मीन्स आप उसको एज अ इमेज यूज़ करने वाले हो। तो इमेजेस जो भी आपको अपने प्रोजेक्ट में यूज़ करनी है, यूआई में लगानी है, वो सारी इमेजेस आपको कहाँ लगानी है, ड्रॉएबल के अंदर पेस्ट करनी है। अब आप इन इमेजेस को पेस्ट कैसे कर सकते हैं यहाँ पे, मतलब अगर आपको यूआई के अंदर यूज़ करनी है तो सबसे पहले आपको इस फोल्डर में रखनी पड़ेगी, तब आप उसको एक्सेस कर पाएंगे। तो इसको कैसे आप प्लेस करेंगे उसके लिए या तो आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं उस फाइल को, या फिर आप कट कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, या फिर आप right click cut right click paste, या फिर right click copy right click paste, ये भी आप कर सकते हैं, ठीक है। कंट्रोल सी कंट्रोल वी भी कर सकते हैं। तो वो सारी फाइल्स ऐसे यहाँ पे आपको ड्रॉएबल में पेस्ट कर देनी है जो कि एज अ इमेज आप यूज़ करने वाले हैं। लेकिन अब बात करते हैं कि इमेज में भी बहुत सारी एक्सटेंशंस आते हैं। तो इसमें कौन से एक्सटेंशंस अलाउड है? तो इसमें तीन तरह के एक्सटेंशन अलाउड है। पहला एक्सटेंशन है आपका dot J P J J P E G और जे पी जे दोनों ही अलाउड है। दोनों ही फाइल्स अगर आपके पास है, दोनों ही एक्सटेंशन की, या दोनों में से कोई भी एक एक्सटेंशन की है तो भी आप यहाँ पेस्ट कर सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं। देन आती है आपकी पी एन जी। अगर आपका ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड है तो मोस्टली केसेस में हम पी एन जी को यूज़ करेंगे, ठीक है, तो वो भी फाइल्स अलाउड है। देन आता है आपका एस वी जी, जो वेक्टर एसेट के लिए यूज़ आती है, तो वो भी आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन कॉपी पेस्ट नहीं होगी। वो पेस्ट होने का तरीका थोड़ा सा अलग है। आपको क्या करना पड़ता है, राइट क्लिक करना पड़ता है और यहाँ पे एक न्यू में ऑप्शन जाके वेक्टर एसेट के थ्रू इंपोर्ट करना पड़ता है, ठीक है। आप इस चीज़ को देखो, ये, ये सारी चीज़ें ना मैं डेप्थ में आपको वापस समझाऊंगा। जब हम इमेज व्यू करेंगे तब मैं यही प्रोसेस आपको समझाऊंगा कि कैसे आपको इमेज यहाँ पे पेस्ट करनी है, कैसे आपको वेक्टर वाली इमेज जो एस वी जी है वो पेस्ट करनी है। मैं सिर्फ अभी आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, तो आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि ये चीज़ें मैं आपको बहुत फास्ट फॉरवर्ड ले जा रहा हूँ, नहीं, ये सिर्फ मैं आपको ओवरव्यू देने के बता रहा हूँ कि इन पर्टिकुलर फोल्डर्स में क्या-क्या चीज़ें होती है। जब हम एक-एक चीज़ प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करेंगे तो आपको एक-एक चीज़ डेप्थ में पता चलेगी, ठीक है। तो यहाँ लोकल फाइल पे क्लिक करके यहाँ पाथ से आप उसको इंपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको वो जो आपकी एस वी जी फाइल है वो यहाँ से आपको सेलेक्ट करनी है, नेक्स्ट करना है, तो वो यहाँ पे क्या हो जाएगी, इंपोर्ट हो जाएगी, ठीक है। देन ये तो तीन टाइप की फाइल्स हो गई। आप चौथी टाइप की भी फाइल बना सकते हो, वो होती है आपकी एक्सएमएल फाइल, जो कहते हैं हम कस्टम ड्रॉएबल, यानी कि खुद से आप ड्रॉएबल भी क्रिएट कर सकते हो, यानी कोडिंग लिख के एक्सएमएल के अंदर आप एक इमेज ड्रॉ कर सकते हो एंड उस इमेज को भी एज अ इमेज व्यू के ऊपर या अपनी यूआई के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे तरीके मैं आपको प्रैक्टिकली कैसे इंप्लीमेंट करने, मतलब आपको जेपीजी इमेज कैसे पेस्ट करनी है, पीएनजी कैसे करनी है, जेपीजी और पीएनजी का मेथड एक जैसा ही है, एसवीजी कैसे करना है और कस्टम ड्रॉएबल कैसे करना है, ये मैं आपको अलग-अलग सेक्शन में बताऊंगा कि कैसे आपको ये चीज़ें करनी है, ठीक है। उसके बाद में आते हैं लेआउट वाले फोल्डर में। जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, लेआउट मतलब जितनी भी आपकी डिज़ाइन वाला पार्ट है, मतलब आपकी जो एक्टिविटी की स्क्रीन रहेगी, एक्चुअल में जो यूआई रहेगी वो इन पर्टिकुलर लेआउट फोल्डर में रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जितनी भी आप एक्टिविटीज़ क्रिएट कर दो, यानी जितनी भी आप स्क्रीन्स बनाते हो, तो उतनी एक्टिविटीज़ बनेगी, उतनी उसकी जावा और उतनी उसकी एक्सएमएल बनेगी। तो जावा किस में रहेगी, इस फोल्डर के अंदर, तो उसके रेस्पेक्ट में जितनी भी उसकी एक्सएमएल फाइल है वो इस फोल्डर में रहेगी, ठीक है। तो आपकी एक्सएमएल फाइल जो है वो यहाँ मिलेगी। प्लस इसके अलावा भी अदर एक्सएमएल फाइल्स भी आप यहाँ पे प्लेस करोगे, जैसे कोई भी तरह का आप लेआउट जो एज अ एक्टिविटी यूज़ नहीं आ रहा, लेकिन कहीं एज अ रेफरेंस यूज़ आ रहा है या कहीं एज अ रिपीटिव यूज़ आ रहा है, जिसे हम रोज कहते हैं, तो उस केस में भी आपका जो लेआउट फोल्डर है वही यूज़ आएगा उस पर्टिकुलर लेआउट फाइल्स को स्टोर करने के लिए, ठीक है। फिर आते हैं हम मिप मैप वाले फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आइकन्स मिल जाएंगे जिनको आप देख सकते हैं।
H D P I, M D P I. अब ये चीज़ें क्या है, देखो एंड्रॉयड कहता है कि यार आप ऐप तो डिज़ाइन कर रहे हो, आपकी जो डिज़ाइन की स्क्रीन होगी वो एक ही होगी, आप ऐसे तो नहीं मल्टीपल करोगे। एंड्रॉयड में ये भी ऑप्शन है कि आप मल्टीपल डिज़ाइंस भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन वो कहता है कि नहीं चलो अब आप मल्टीपल डिज़ाइंस मत करो, आप डायमंड फाइल को यूज़ करके भी इस चीज़ को अचीव कर सकते हो। लेकिन इमेज का क्या करेंगे, इमेज के केस में क्या होता है कि अगर आपने जैसे छोटे फ़ोन, छोटी फ़ोन की स्क्रीन है, वहाँ पे अगर आपका ऐप चलेगा और आपने एक आइकन जो लिया है या एक इमेज जो ली है वो फिक्स साइज़ के लिए, ठीक है, तो वो उस पर्टिकुलर छोटी स्क्रीन पे तो अच्छी लगेगी या छोटी स्क्रीन पे परफेक्ट रेजोल्यूशन में रहेगी, लेकिन जैसे ही वो आप टैबलेट पे या किसी बड़े स्क्रीन पे उस ऐप को चलाओगे अपने ऐप को, तो वो जो फिक्स्ड रेजोल्यूशन वाली आपकी इमेज थी, फिक्स्ड हाइट विड्थ वाली जो इमेज थी, वो क्या हो जाएगी, फट जाएगी, क्योंकि एक्सटेंड होगी तो फट जाएगी, ब्लर होने लग जाएगी। तो ये जो चीज़ है वो हमारे ऐप की यूआई को ख़राब कर देगा। तो इस चीज़ से बचने के लिए एंड्रॉयड मिप मैप टेक्निक को यूज़ करता है, जिसमें वो क्या करता है, एच डी पी आई, जैसे आपके शर्ट की साइजेस होती है XL, double XL, M, L, वैसे ही यहाँ पे आइकन्स एक ही आइकन है लेकिन उनके अलग अलग साइज़ के इतने सारे इमेजेस उसने डाल रखे हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि आपने तो सिर्फ एक इमेज को सेट किया कहीं पे भी, जैसे आपके यूआई के अंदर, अब आप इसको मल्टीपल फ़ोन्स पे चलाओगे, यानी आपकी ऐप जो है वो मल्टीपल फ़ोन्स पे चलेगी, जिसकी स्क्रीन की साइज़ बड़ी छोटी वेरी करती रहेगी। तो छोटी स्क्रीन की साइज़ होगी तो आपका एच डी पी आई या M D P I use आएगा, मीडियम साइज़ है तो आपका X X D P I या X X X D P I use आएगा, और बहुत ही बड़ा फ़ोन है तो आप एन ई डी पी आई जो आपका वी ट्वेंटी सिक्स है वो वाला जो आइकन है वो यूज़ आएगा। तो यहाँ पे आप डिफरेंस देख सकते हो ये छोटे बड़े आइकन्स यूज़ आते हैं रन टाइम पे, ठीक है। तो क्या हमको भी ऐसे ही आइकन्स को स्टोर करना है? नहीं, हम ऐसे आइकन्स को स्टोर नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो प्रोसेस है ना हमारा लेंथी कर देगा। लेंथी इन द सेंस कि अगर मेरे ऐप के अंदर पचास आइकन अगर मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, अब यहाँ पे गिनो कितने वो फाइल, एक ही आइकन के कितनी फाइल्स डाल रहा है, छः फाइल्स डाल रहा है। तो अब क्या होगा, फिफ्टी इंटू सिक्स, यानी कि मेरे को थ्री हंड्रेड आइकन्स अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के प्लेस करने पड़ेंगे। तो वो जो मेरा काम है वो बढ़ा देगा डिज़ाइन पर्सपेक्टिव से। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एस वी जी फाइल का यूज़ करेंगे। एस वी जी फाइल जो होती है वो वेक्टर फाइल होती है, और वेक्टर सेट जो होता है वो आप उसको कितना भी जूम कर लो वो ब्लर नहीं होता, यानी वो फटता नहीं है अगर आपने उसको एक मैक्सिमम साइज दे दी है। मतलब आप मैक्सिमम साइज को छोटा करोगे तो प्रॉब्लम नहीं है, बड़ा करोगे तो उसको वो ब्लर नहीं करेगा, मतलब जो आपकी आइकन जो है वो आपका फटेगा नहीं अगर आप एस वी जी यूज़ करते हैं तो, ठीक है। तो हम हमारे जो आइकन्स हैं वो एस वी जी यूज़ करेंगे और जो इमेजेस है वो आइदर जे पी जी या आइदर पी एन जी यूज़ करेंगे। तो हमको इस मिप मैप टेक्निक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इन केस अगर कोई भी एंड्रॉयड में यूज़ करता है तो वो इन मिप मैप फोल्डर को यूज़ कर सकता है। अब आते हैं हमारे लास्ट फोल्डर की तरफ, जो कि है आपका वैल्यूज़ फोल्डर। अब वैल्यूज़ फोल्डर में कुछ यहाँ पे चीज़ें हैं, जैसे सबसे पहला आता है आपका कलर्स डॉट एक्स एम एल।
अब कलर्स डॉट एक्स एम एल को समझने से पहले अपन एक चीज़ समझते हैं कि जो आपका कलर देने का तरीका है वो किस फॉर्मेट में होता है एंड्रॉयड या कंप्यूटर के अंदर। तो कंप्यूटर में आप जो कलर देते हैं वो तीन तरीके से देते हैं, तीन कॉम्बिनेशन से देते हैं, R G and B. That means R for red, G for green and B for blue, ठीक है। अब ये जो फॉर्मेट है आर जी बी फॉर्मेट, इसमें वैल्यू देने का जो फॉर्मेट है वो आपका हेक्साडेसिमल फॉर्मेट होता है। हेक्साडेसिमल का मतलब हो गया जीरो से फिफ्टीन तक, यानी कि हेक्साडेसिमल मतलब सिक्सटीन डिजिट, यानी कि जीरो से, क्योंकि इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है, जीरो से फिफ्टीन, और उसमें भी क्या होता है जीरो से नाइन तक तो नंबर मिल जाएंगे, टू डिजिट में नंबर नहीं आता, तो उसकी जगह क्या आता है, जैसे आपके टू डिजिट नंबर स्टार्ट होते हैं वहाँ पे अल्फाबेट स्टार्ट हो जाते हैं। तो नाइन के बाद सीधा आपका A B C D E F, यहाँ तक आपकी नंबरिंग रहती है, मतलब जीरो से nine then A to F. तो ये आपका जीरो से सिक्सटीन जो डिजिट्स हैं उसमें ये नंबरिंग रहती है। अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आपको कोई भी कलर कोड लिखना है तो आप कलर कोड जब भी देखेंगे ना तो उनका फॉर्मेट ऐसा ही रहेगा, जीरो से एफ के बीच में कोई टर्म होगा और पर्टिकुलर तीन जगह पे होगा आर जी बी के अंदर। अब क्वेश्चन आता है कि जब हम देखते हैं तो वहाँ पे थ्री डिजिट नहीं होता, सिक्स डिजिट होता है। वो उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ वो सिक्स डिजिट क्यों होता है, क्योंकि थ्री डिजिट में आपको कलर वेरिएशंस बहुत कम मिलेंगे। आर का ग्रीन के साथ, मतलब रेड का ग्रीन के साथ, ग्रीन का ब्लू के साथ, ब्लू का रेड के साथ, ऐसे बहुत सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लगेंगे, लेकिन बहुत कम लगेंगे। अगर मैं इसको डबल कर दूं, यानी कि R R G G and B B, that means R का आर के वेरिएंट के साथ कॉम्बिनेशन पहले तो, फिर ग्रीन का ग्रीन के साथ कॉम्बिनेशन, देन ब्लू का ब्लू के साथ कॉम्बिनेशन, और फिर इनका मिक्स्ड कॉम्बिनेशन, यानी कि इनका परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन। तो ये आपका sixteen into sixteen, sixteen into sixteen, sixteen into sixteen, यानी two fifty six into two fifty six into two fifty six, तो इतने कलर पैटर्न्स ये जनरेट कर सकता है। तो वो चीज़ यहाँ पे आपको समझ में आएगी, जैसे कि मैं यहाँ पे कलर कोड आपको करके बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पे जब भी आप हेक्स कोड दोगे तो पहले हेक्स लगेगा, देन ये होता है आपका R R G G and B B, ठीक है। आप इसको ऐसे भी दे सकते हो कलर कोड, कोई दिक्कत नहीं है, आप आर जी बी फॉर्मेट में भी दे सकते हो, ठीक है। यानी कि केवल आपने एक वेरिएंट दिया रेड का, एक वेरिएंट दिया ग्रीन का, एक वेरिएंट दिया ब्लू का, या फिर अगर आपको कॉम्बिनेशन देना है तो R R G G B B भी दे सकते हो। और एक और वेरिएंट होता है जिसमें ट्रांसपेरेंसी डिफाइन होती है, तो आगे के जो दो डिजिट होते हैं यहाँ पे, ये आपको डिफाइन करते हैं आपकी ट्रांसपेरेंसी, और उसके बाद में R R G G B B, ठीक है। तो ये जो ए बी है, ए बी और कुछ नहीं है, मैं, मैंने यहाँ पे क्या दिया है, एक ट्रांसपेरेंसी वैल्यू दी है, ठीक है। अगर मैं दोनों एफ एफ कर देता हूँ यहाँ पे तो ये फुल ओपेक मतलब फुल दिखेगा मेरे को, अल्फा जो है वो वन हो जाएगा, मतलब पूरा कलर जो है वो पूरा दिखेगा मेरे को। और कलर जो भी आगे का कलर जो मैं यहाँ दूंगा R R G G B B format में, वो पूरा कलर मेरे को दिखेगा। लेकिन अगर मैं इसको जीरो जीरो दे देता हूँ तो मैं वो कलर कुछ भी नहीं दिखेगा, एकदम कांच जैसा हो जाएगा, यानी ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। और इसके बीच में कोई वैल्यू देता हूँ तो ये क्या कहलाएगा आपका सेमी ट्रांसपेरेंट। जैसे कि आप कांच देखते हैं, जो एक तो कांच होता है नॉर्मल ट्रांसपेरेंट और एक होता है कलर वाला कांच, जिसमें आप ट्रांसपेरेंसी भी होती है और एक कलर होता है उसमें, जैसे ब्लू कलर का कांच है या रेड कलर का कांच है, जिसमें आप आ, आगे पीछे तो देख सकते हो, लेकिन वो कलर जो है वो वाइट नहीं है, यानी कि ट्रांसपेरेंट कलर नहीं है, वो कोई कलर वाला रेड कलर है या ब्लू कलर है, वो कलर है। तो वही चीज़ यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मेट रहता है जब भी आप कलर देते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि हमको कलर देने की रिक्वायरमेंट है ही क्यों, हम क्यों कलर दे रहे हैं और यहाँ पे क्यों दे रहे हैं, जहाँ पे हमको ज़रूरत पड़ेगी वहाँ देंगे, यहाँ इस फाइल में क्यों देने की रिक्वायरमेंट है, उसका रीज़न मैं बताता हूँ। देखो पहले पहले समझते हैं कि हमको कलर की रिक्वायरमेंट कहाँ है। देखो यूआई को और अच्छा करने के लिए आपको कलर की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे आपको एक पेंटिंग में पेंट करने के लिए आपको कलर की रिक्वायरमेंट होती है, वैसे ही यूआई को और एक्सप्रेसिव करने के लिए आपको कलर की नीड होगी। अब कलर की नीड है, लेकिन मेरे पूरे स्क्रीन के अंदर या मेरे पूरे प्रोजेक्ट के अंदर मल्टीपल जगह सेम कलर यूज़ आ रहा है, ठीक है। अब सेम कलर तो मैंने यूज़ कर लिया, अब मेरे को लगा कि यार नहीं यार ये जो कलर है ना, ये कलर का कोड जो है, मैं इस पर्टिकुलर कलर जो बार बार रिपीट हो रहा है उस कलर को मैंने चेंज करना चाहा कि नहीं ये जो थीम है ये सही नहीं लग रही, इसकी जगह मैं कोई दूसरा कलर करता हूँ। तो अगर मैंने दूसरा कलर किया तो मेरे को उन सारी जगह पे जाके चेंज करना पड़ेगा, मेरी पर्टिकुलर थीम को चेंज करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यूट्यूब की बात करूँ तो यूट्यूब की जो थीम है वो रेड कलर में है, ठीक है। तो अब यूट्यूब कहता है कि नहीं मेरे को रेड नहीं येलो करना है, तो यूट्यूब ने अपने जितनी भी जगह रेड कलर का यूज़ किया उन सब जगह वो क्या करेगा, येलो कलर लगाएगा। अब अगर वो कलर्स फाइल में उसको मेंशन नहीं करता है, वो क्या कर रहा है मैनुअली, इसको कहते हैं हार्ड कोडेड। तो वो हार्ड कोडेड मतलब हर जगह जहाँ कलर को यूज़ है वहाँ कलर कोड मेंशन कर रहा है, तो उसको हर एक जगह जाके वो चीज़ चेंज करनी पड़ेगी। उसकी बजाय अगर उसने ऐसा किया होता, उसने क्या किया होता, कलर फाइल के अंदर एक कलर मेंशन किया होता। जैसे कि मैं यहाँ एक कलर मेंशन करता हूँ, तो पहले से आपको बहुत सारे कलर मेंशन मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है। अगर आपको कलर डिफाइन करना है तो आप कैसे डिफाइन करोगे, कलर टैग लगाना है आपको, देन नेम, और जो भी आप नेम देना चाहते हो, जैसे कि मैं कलर रेड, ठीक है, और इसके अंदर आपका हेक्स कोड, जो भी आपको कलर देना है, जैसे रेड कलर देना है तो रेड के अंदर जो आर जी बी फॉर्मेट है इसमें मेरे को कौन सा चाहिएगा, आर वाला चाहिए, आर स्टैंड फॉर रेड, तो मैं उसको क्या करूंगा, एफ दूंगा, एफ वैल्यू दूंगा और बाकी सबको जीरो दूंगा। तो आप लेफ्ट हैंड साइड में देख सकते हैं कि रेड कलर आ चुका है, ठीक है। वही चीज़ अगर मेरे को ग्रीन कलर देना है तो मैं क्या करूंगा, रेड वाली जो जगह है, आर वाला जो जगह है वो जीरो रखूंगा, ग्रीन वाली जो जगह है, जो सेंटर वाली जगह है वहां पे एफ कर दूंगा और दूसरी जो ब्लू वाली जगह है वहां पे जीरो रखूंगा। तो देखो ग्रीन कलर आ गया। वैसे ही अगर मेरे को ब्लू करना है तो मैं क्या करूंगा, जीरो जीरो एफ़। अब देखो ये केस सेंसिटिव नहीं होता, अगर आप नॉर्मल भी देते हो तब भी ये एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आपको कैपिटल एफ ही देना है या स्मॉल एफ ही देना है, ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आप कैपिटल भी दोगे या अगर स्मॉल भी देते हो तो दोनों ही केस में ये आइडेंटिफाई कर लेगा और वो कलर ऑब्टेन कर लेगा, ठीक है। अब आपको कॉम्बिनेशन देना है आर और ग्रीन, मतलब रेड और ग्रीन का, तो एफ एफ ज़ीरो, तो जो आपका रेड और ग्रीन मिक्स होता है तो वो येलो बनता है, ठीक है। तो ऐसे कॉम्बिनेशंस की मैं बात कर रहा था, ठीक है। ये तो हुआ तीन कलर। अब आर आर के अंदर भी तो ऑप्शंस हो सकते हैं, मतलब कि रेड में भी तो बहुत सारे ऑप्शन हो सकते हैं। तो ये देखो एफ एफ का मतलब हो गया आपका रेड, और ज़ीरो ज़ीरो मतलब कि मैंने ग्रीन में कोई वैल्यू नहीं दी है, ब्लू में भी कोई वैल्यू नहीं दी है, तो ये रेड ही है। अब मेरे को इसमें वेरिएशन देना है, यानी कि मैं इसमें कर देता हूँ वन। मैंने जैसे कि आपको बताया ज़ीरो से आप एफ के बीच में कोई भी वैल्यू दे सकते हो। तो जैसे ही मैंने यहाँ वन दिया तो आप देखोगे हल्का सा जो लाइटनेस हुई है वो कलर में आ चुकी है, ठीक है। मैं और इसको चेंज करता हूँ, इसको मैं जो आगे एफ है इसको चेंज करता हूँ, मैं इसको वन करता हूँ, इसको एफ करता हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये डार्क कलर दिखने लग गया। लेकिन ये डार्क क्यों बन रहा है, ये डार्क रेड कलर है। अगर आप देखेंगे तो ये रेड का ही ये वाली जगह है, ठीक है। अगर ये वाली जगह होती तो ये पूरा एफ होता है, ये वाली जगह यानी कि ये नीचे की साइड में आप देख सकते हैं चेंजेस हो रहे हैं एक्स वैल्यू में, ठीक है। ये यहाँ पे आपको चेंज देखना है, तो जैसे मैं इसको बढ़ाऊंगा ये वैल्यू चेंज हो रही है, समझ में आया आपको। रेड में भी इतने सारे वेरिएशंस हैं, ठीक है। अब इनका वेरिएशन जो है वो ग्रीन के इतने सारे वेरिएशन से चेक होगा, देन ग्रीन का इतना सारा वेरिएशन, देन ब्लू का इतना सारा वेरिएशन, देन जो ये कंबाइंड होंगे तो इनका जो कॉम्बिनेशन मिलेगा तो बहुत सारे वेरिएंट्स मिल जाएंगे हमको कलर के अंदर, ठीक है। इसलिए R R G G B B format में होता है। अब आगे की बात करें, ये जो आगे दो है वो क्यों काम में आता है, तो देखो अगर मैं आगे जीरो जीरो कर देता हूँ तो यहाँ पे आपको कोई भी कलर नहीं दिख रहा है, ये कलर है लेकिन ये ट्रांसपेरेंट हो गया। अब कलर का कोई मतलब नहीं, क्योंकि आगे दो जीरो लगा दिया, दैट मीन्स क्या हो गया, वो ट्रांसपेरेंट हो गया, ठीक है। तो अगर आपने कोई भी कलर दिया होगा तो कोई सेंस नहीं बनता, लेकिन अगर मैंने कोई सेमी ट्रांसपेरेंट दे दिया यहाँ पे, या फिर मैं आपको यहीं पे इस कोड के अंदर बताता हूँ, जैसे कि ये ये जो चीज़ है ना, ये ट्रांसपेरेंसी डिसाइड करती है। देखो जैसे ही मैं इसको आगे पीछे कर रहा हूँ तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आगे की जो दो वैल्यूज़ है वही चेंज आ रही, बाकी पूरा सेम रह रहा है कलर कोड। समझ में आई ये चीज़ आपको? तो ये एक्चुअल में आपका क्या होता है, ट्रांसपेरेंसी डिसाइडर होता है, जो ट्रांसपेरेंसी डिसाइड करता है, ठीक है। तो आगे के दो कोड जो है वो डिफाइन करेंगे आपके ट्रांसपेरेंसी, देन बाकी के छः कोड डिफाइन करेंगे कलर पैटर्न, और आप तीन ये थ्री डिजिट वाले में भी दे सकते हो, सिक्स डिजिट वाले में भी दे सकते हो एंड एट डिजिट वाले में भी दे सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं, जैसे आपने कलर यहाँ पे प्लेस कर दिया, अब रन टाइम में जहाँ पे भी इसको यूज़ करना है आप यहाँ इस पर्टिकुलर फाइल से इस नेम से इसको कॉल करके वहाँ पे इसको सेट कर सकते हैं, और जितनी जगह इस कलर को यूज़ करना है उतनी जगह आप ये कलर को कॉल करेंगे। अब वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी, स्टैटिक कोड वाली यानी कि हार्ड कोड वाली, वो ऐसे सॉल्व होगी कि जैसे ही आप चेंज करोगे ये कलर तो सारी जितनी भी जगह पे आपने इस कलर नेम को कॉल किया, मतलब इस पर्टिकुलर कलर को कॉल किया आपने लेआउट्स के अंदर, उन सब जगह से ये जैसे ही कलर चेंज किया आपने यहाँ पे, यहाँ पे आपने इसकी जगह कोई दूसरा कलर किया, जैसे कि आपने यहाँ पे ऑरेंज कर दिया, तो जितनी भी जगह ये कलर कॉल किया था आपने कलर रेड से, उन सब जगह अब ऐसा कलर हो जाएगा। तो आपको हर एक जगह पे जाके मेंशन नहीं करना पड़ेगा, चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो ये इसका बेनिफिट है। तो हमेशा क्या करेंगे, colours XML, colours dot XML को यूज़ करेंगे, ताकि जो हमारा कोडिंग पार्ट जो है यानी कि डिज़ाइनिंग पार्ट है वो और ईजी हो जाए। वैसा ही जैसे कलर्स है वैसा ही स्ट्रिंग्स डॉट एक्सएमएल भी होता है। अब जैसे कि स्ट्रिंग स्ट्रिंग एक टाइप का डेटा टाइप होता है जिसमें आप अल्फा न्यूमरिक डेटा को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे इसका जो सिंटेक्स होता है वो inverted comma open inverted comma close, इसके बीच में आप कोई भी वैल्यू अल्फा न्यूमरिक यानी कि अल्फा अल्फ़ाबेट भी आ सकते हैं, नंबर्स भी आ सकते हैं, स्पेशल कैरेक्टर्स भी आ सकते हैं, कुछ भी आप स्टोर करवा सकते हो, ठीक है। तो आप कोई भी टेक्स्ट नॉर्मली जो शो करवाते हो एंड्रॉइड के अंदर वो किस किस से शो करवाते हो, इस पर्टिकुलर स्ट्रिंग से शो करवाते हो। तो अब स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल क्या करती है, स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल ये करती है कि जैसे कि आपके कोई ऐसा कंटेंट है या ऐसा कोई टेक्स्ट है जो आप बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हो अपनी ऐप में, जैसे कि ऐप का नेम हो गया, तो ऐप का नेम बहुत जगह आप यूज़ करोगे अपने ऐप में, या ऐप का अबाउट अस हो गया, या कोई भी ऐसा कंटेंट है जो बहुत जगह यूज़ आ रहा है, तो एंड्रॉयड क्या प्रेफर करता है कि आप उसको सॉफ्ट कोडेड कर दो, क्योंकि रीज़न बीइंग कि कहीं भी अगर आपको ऐसा चेंज करना हुआ उस पर्टिकुलर नेम में या उस पर्टिकुलर अबाउट अस में या उस पर्टिकुलर टेक्स्ट के अंदर जो आपने बार बार बहुत जगह पे यूज़ कर रखा है, तो आपको चेंज करते हुए सब जगह जाके चेंज करना पड़ेगा, तो ये जो आपका काम है वो बढ़ा देगा। लेकिन अगर आप उस पर्टिकुलर टेक्स्ट को यहाँ पे मेंशन करते हैं, कैसे, स्ट्रिंग टैग लगाया आपने, देन नेम लिखा ऐप अबाउट, ठीक है, एंड देन यहाँ पे जो भी आपको लिखना है, ठीक है, तो यहाँ पे जो भी आपको स्ट्रिंग प्रोवाइड करनी है वो स्ट्रिंग आप यहाँ प्रोवाइड करेंगे और यहाँ पे स्ट्रिंग को क्लोज कर देंगे, ठीक है। देखो अभी मैंने डमी स्ट्रिंग दी, यहाँ पे ऐसी स्ट्रिंग नहीं, जो भी आपका हेलो वर्ल्ड या जो भी आपका ऐप का डिस्क्रिप्शन है जो इस पर्टिकुलर चीज़ को जस्टिफाई करता है वो, ठीक है, तो वो यहाँ मैंने दे दिया। तो अब क्या होगा, जहाँ जहाँ भी मेरे को इस चीज़ को यूज़ करना है, यहाँ पे इतना ही कोड नहीं होगा, मतलब इतना ही टेक्स्ट नहीं होगा, पूरा एक पैराग्राफ होगा या दो तीन पैराग्राफ होंगे, वो पूरा लेंथी पैराग्राफ आप यहाँ प्लेस कर सकते हैं। देन जहाँ पे भी आप इसको यूज़ करने वाले हैं अपनी डिज़ाइन के अंदर, वहाँ पे ऐप अबाउट को हम कॉल कर लेंगे। तो वहाँ पे जैसे कॉलिंग होगी तो ये पर्टिकुलर जो इसके रेस्पेक्ट में जो भी इसका टेक्स्ट मेंशन है यहाँ पे, वो वहाँ पे सेट हो जाएगा कॉल होके, ठीक है। अब जैसे ही आपको कुछ चेंज करना हुआ तो आपको सिर्फ एक जगह आके चेंज करना है, जितनी भी जगह ये कॉल हुआ है उन सारी जगह पे ऑटोमेटिकली चेंजेस अप्लाई हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये बेनिफिट रहता है। देन आपकी लास्ट जो ऑप्शन मिलेगा आपको इस वैल्यूज़ के अंदर वो है आपका थीम। थीम में भी अगर आप देखोगे तो पहले की अगर थीम की हम बात करें, थीम का एक्चुअल में मतलब क्या होता है, जो आपका फ़ोन का व्यू है जो बाय डिफ़ॉल्ट आता है, जब मैंने कुछ भी डिज़ाइन नहीं करी, जो बाय डिफ़ॉल्ट व्यू आता है वो आपकी एक्चुअल में थीम से आता है। यानी कि अगर आप एक ऐप को ओपन करते हो तो ऊपर की जो सबसे ऊपर बार आती है जहाँ पे आप नोटिफिकेशन कहते हैं, उसको हम स्टेटस बार कहते हैं या नोटिफिकेशन बार कहते हैं। देन उसके जो नीचे वाली जो बार होती है उसको हम कहते हैं टूल बार या एक्शन बार। तो मोस्टली केसेस में थीम ये चीज़ सेट करने के लिए काम में आती है।
बाय डिफ़ॉल्ट स्टार्टिंग फ़ेज़ में कि इन पर्टिकुलर चीज़ों को दिखाना है या नहीं दिखाना है या किस कलर से दिखाना है। फिर बात करते हैं कि अगर थीम और कहाँ यूज़ में आती है कि जैसे आप कोई पर्टिकुलर एक्टिविटी पे एक अलग डिज़ाइन सेट करना चाहते हैं, अलग डिज़ाइन मतलब अलग कलर कोड सेट करना चाहते हैं या अलग टेक्स्ट एट्रीब्यूट्स देना चाहते हैं, तब उस समय हम क्या करेंगे, स्टाइल्स और थीम को यूज़ करेंगे। इस पर्टिकुलर चीज़ को हम अच्छे से समझेंगे एक अलग सेक्शन में कि कैसे हम हमारी खुद की थीम बना सकते हैं, खुद की स्टाइल सेट कर सकते हैं अलग अलग व्यूज़ के ऊपर अलग अलग एक्टिविटीज़ के ऊपर। तो यहाँ पे जितनी भी आप थीम्स बनाते हैं अपने रन टाइम एंड्रॉयड के अंदर, वो सारी यहाँ प्लेस होती है, ठीक है। और जाते हैं अब लास्ट वाली चीज़ के ऊपर, जो है आपका रिसोर्स जनरेटेड। जैसा कि जावा जनरेटेड है, रन टाइम पे जो भी जनरेशन का कोड होता है, जनरेशन का डेटा होता है, वो यहाँ पे स्टोर होता है। वैसे ही रिसोर्स रन टाइम पे रिसोर्स जो जनरेशन में आते हैं या जनरेट होते हैं, वो सारे के सारे आपके इस फोल्डर में जनरेट होते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में हमने देखा कि Android Studio के अंदर जो कंपोनेंट्स होते हैं, यानी कि टूल बार कहाँ होता है, स्टेटस बार कहाँ होता है, टूल विंडो कहाँ होता है, एडिटर विंडो क्या होता है, ये सारी चीज़ें देखी। उसके साथ साथ हमने देखा कि जो हमारा प्रोजेक्ट होता है, वो प्रोजेक्ट की जो फाइल्स होती है, जो रिक्वायर्ड होती है, वो एक्चुअल में कहाँ दिखती हैं हमको Android Studio के अंदर, और उन पर्टिकुलर फोल्डर्स का क्या मतलब होता है, पर्टिकुलर टाइप की फाइल्स किस पर्टिकुलर टाइप के फोल्डर में स्टोर होती है, एंड किन चीज़ों को आपको कब यूज़ में लेना है, कब आप उनको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करेंगे। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you.